तो की डिख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ तमन्ना दोस्तों entrepreneur शेप यानि की एक सही आइडिया और बिजनस स्टार्ट करने के लिए सही आइडिया या फिर एक appropriate idea आपकी बिजनस के लिए आपको कहीं भी मिल जाएगा social media किताबों में business के किताबों में मिल जाएगा करें एक साल के अंदर अंदर की बहाई अब बिजनेस नहीं हो पाएगा आज हम इनी बिंदूओं पर बात करेंगे कि ऐसे कौन से आइडियाज हैं, ऐसे कौन सी चीजें हैं, जो हम भी अपने बिजनस में अपना सकते हैं और अपने बिजनस को एक established बिजनस की कतार में खड़ा कर सकते हैं देखेगा वीडियो एंड तक, क्योंकि एंड तक देखेंगे, तभी आपको समझ में आएगी कि कौन-कौन से factors हैं, कौन-कौन से ऐसी चीजें हैं, जो अब तक आपको ब्रांड मेकिंग के लिए मकसद जरूरी जब आप startup की तयारी करें, तो आपके पास खुद की तयार की हुई planning, यानि idea या उद्देश यह होना शाहिए एक्सपर्ट के अनुसारे सोच के साथ जो startup की शुरुवात नहीं करते हैं, उनसे 40 पीसदी लोग फेल हो जाते हैं, क्योंकि यदि idea और अदेश खुद का नहीं है, तो आपकी मुश्किले बढ़ जाती है, किसी भी ब्रांड की making से पहले आवश्क है, या idea खुद का हो, ता अलग हो, जो innovative हो, जो आज तक किसी ने नहीं किया हो, क्या ऐसा सोचना सही है? सुलिए, नए प्रोड़क्ट को जल्दी लाना startup के लिए सही नहीं है, market research के अनुसार किसी भी product की सफर या विफल होने का अंदाजा कम से कम साल भर में लगता है, इसलिए startup की technology में आप innovation करें, लेकिन अपने primary product या service में जल्द बलाब ना करें, इसी काम से ज़्यादा जल्दबाजी भी उसे पतन की और ले जाती है, कस्टमर की बात सुनना सबसे ज़रूरी, जाधा तर लोग बिजनस में इसलिए विफल हो जाते हैं, क्योंकि वो कस्टमर की बात को ध्यान से नहीं सुनते, उन्टूपरार के लिए ज़रूरी है कि वो एक सब्ता में कम से कम 10 कस्टमर से डारेक्ट कॉम्निकेशन करें, उनकी रिव्यू पर रियाक्ट करें, क्योंकि डिजिटल वर्ड में कमेंट एवं रिव्यू की बहुत इंपॉर्टेंस है, प्यास करें कि कस्टमर की समस्या का स सामाधान हो, यदि कस्टमर प्रड़क्ट या सर्विस से खुश है, तो उसके रिव्यू या कमेंट का प्रयोग आप मार्केट में कर सकते हैं, परफेक्शन के पीछे बेवजान ना दो रहे हैं, कॉम्निकेशन कई बाद प्रफेक्शन को लेकर जादा चिन्पित हो जाते ह इससे वो किसी एक सेग्मेंट में अधिक बदलाव करते हैं या इन्वेस्टमेंट अधिक करते हैं, इसका असल स्टार्ट अप के अन्य पर पड़ता है, तो देखा आपने कौन-कौन से ऐसे लूपोल्स हैं जो आपके बिजनस को डाउन कर सकते हैं, हम आपको समय-समय पर जानकारी देते रहेंगे और आपको कोई भी सवाल हो, कोई भी बिजनस से जुड़ी जानकारी चाहिए, किसी भी तरह का बिजनस आपको शुरू करना है, उसके लिए आपको वीडियो चाहिए, कमेंट बॉक्स पे लिखे, वीडियो पसंद आए, जानकारी पसंद आए, इ बिजनिस ओके है।